हेलो दोस्तो कैसे हुआ आप सभी लोग तो आज की वीडियो बहुत ही इंपोर्टन्ट होने वाले आपने सभी बिजयमाय यूजर्स के लिए क्योंकि अगर आपको यह सुपर पॉइंट्स मिशन्स इवेंट के बार में पता नहीं होगा तो फिर दोस्तो आपकी 100 UC 200 UC या फिर 400 UC AC कट जाएगी तो आपको पता भी ने चलिगा कि कैसी के यह यह कट गई है इसलिए आप यह वीडियो को जरूर अंतक देखे उससे पहले दोस्तो अगर आप चैनल पर पहली बार आये तो आप जनली से चैनल को सब्सक्राइब कर दें इसे इंफॉर्मेटिव डियर्स दे कर देती है मतलब यह नीचे कामे से एसे ओप्शन दिकाई देता है सुपर पॉइंट्स मिशन अगर हम इसके ओपर प्लिक करते है तो यह आपको इसे बिखाई देगा लेफ्ट साइड में यह दिया है हजार पॉइंट्स अल्ड़ेडी कलेम जिरो दिकाई दे रहा है और य पर बहुत सारे लोग को इस event के बार में पता नहीं होता और वो सिधा collect के उपर click करते हैं ये नहीं पढ़ते ये क्या है ओके पर click करते हैं और सिधा उनका 100 UC चला जाता है और उस तो उन्हें 1000 RP points मिल जाते हैं तो दोस्तो अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है तो सबसे पहले आ यहां देख सकते हैं purchase और यह 100 UC नीचे दिया है यहां collect का option के उपर बहुत सारे लोग click करते हैं और फिर ok करते हूंने लगता है कि यह points हमें मिल जाएंगे तो ऐसा नहीं है गाईज तो यह एक event है जो कि paid event है 1000 UC से आप total 1000 RP points ले सकते हो जो कि आप यह गिन सकते हैं सारे मिलकर 1000 points होते हैं तो यह collect का option आ रहा है पर इसे दोस्तो activate करने के लिए या फिर यह collect करने के लिए आपको 100 UC लगानी पड़ेगी जैसे आप 100 UC लगाओगे तो आपको 1000 RP points मिलेंगे और जैसे 1000 RP points मिल जाते हैं तो फिर यह जो shop के section में आप देख सकते हो इसके अंदर आप create opening कर सकते हो या फिर जो भी चीजे RP points से मिलती है जैसे कि आप देख सकते हो mini material से या फिर प्रिसलेंट अप्डेर कार्ड से या फिर यह देख सकते हो paint से तो यह सारी चीज तो यह आप purchase कर सकते हो in points से तो इसका यह use है तो total दोस्तों आप इस event से 3000 RP points को collect कर सकते हो तो first बार collect करने के आपको 100 UC लगेगी फिर जैसे आप collect कर लोगे तो दूसरा round शुरू हो जाएगा फिर दूसरे round में भी आपको 1000 RP points का collect का option आएगा पर उसकी price बढ़ते जाएगी तो फिर वो 200 UC में आपको मिलेगा फिर जब आप second round का collect कर लोगे फिर दोस्तों third round start होगा तो third round की price होने वाली है दोस्तों 400 UC तो टोटल शायद 700 UC में या फिर 800 UC में आपको 3000 RP points मिलेंगे और मैं आपको बता दू कि यह जो points आपको मिल रहे है यह RP activity pack के अंदर count नहीं होगे मैं आपको बता दू पहले ही नहीं तो आपको होगे कि यह RP activity pack के अंदर यह rebate हो जाएंगे तो ऐसा नहीं है य terms and condition में उन्होंने already बता दिया है तो आप इसे तीन बार यह pack ले सकते हो तो guys इस information के लिए एक वीडियो को like कर दे और सबसे पहले आपने दोस्तों को यह वीडियो शेयर कर दे क्योंकि बहुत सार लोगों को पता नहीं होता और वो यह गलती कर देते है और फिर उनका scam हो ज झाल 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